हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर की मीठी, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार चटनी। हमने टमाटर को पानी में डालकर धो लिया है। उसके बाद हम इसे पानी से निकाल लेंगे। हमारे पास एक के जी टमाटर हैं। अब हम इन टमाटरों को कट करेंगे। टमाटर को कट करने के बाद में हम एक कढ़ाई चढ़ाएँगे, उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और उसमें चार पाँच लाल मिर्च डालेंगे, सूखी लाल मिर्च। उसके बाद हम पंच फोरन डालेंगे। ये पाँच मसालों का मिक्सचर होता है, इसे पंच फोरन बोला जाता है। उसके बाद में हम ये कटे हुए टमाटर डाल देंगे और थोड़ा सा कढ़ाई में टमाटर को चला देंगे। एक दो मिनट चलाने के बाद में इसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालकर हम थोड़ा सा और चलाएँगे। उसके बाद हम मिर्च डालेंगे, लाल मिर्च एक चम्मच, हल थोड़ा सा हल्दी डालेंगे आधा चम्मच और ढक देंगे। पाँच मिनट तक तेज़ आंच पर इसे ढककर पकाना है। उसके बाद में पाँच मिनट के बाद में हम इसमें गुड़ डालेंगे पचास ग्राम, दो हरी मिर्च काट कर डालेंगे और ढक देंगे। हमारे टमाटर गल चुके हैं, देखिए। अब हम इसमें चाट मसाला डालेंगे। चाट मसाला ना हो तो जीरे का पाउडर और काला नमक डाल सकते हैं एक चम्मच। इससे हमारी टेस्ट इससे हमारी चटनी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और अच्छी लगेगी। हम तेज़ आंच पर इसे पका रहे हैं और बार बार चलाते रहना है। अब हमारे पास आठ दस काजू काजू हैं, दस पंद्रह किशमिश हैं। ये इसमें डालने से स्वाद का टेस्ट और बढ़ जाएगा। ये कट करने के बाद में हम इसमें डाल देंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट और बढ़िया चटनी लगती है। इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं और चावल के साथ में भी खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी है। दो चार दिन के लिए इसे बना कर रख सकते हैं। लीजिए, हमारी चटनी तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे रोटी के साथ। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और खुश रहिए, हेल्थी रहिए और अच्छा अच्छा खाते रहिए, बनाते रहिए और सर्दी से बच के रहिए। Thank you.